D P S Senior Secondary School Tabiji लेकर आए हैं online classes from pre nursery to class twelve, fifty percent discount on girls fees. Online admission open. Visit D P S Ajmer dot in.
आज जो रिजल्ट जारी हुआ है इसमें कुल परीक्षार्थी जो बारहवीं विज्ञान वर्ग का था उसमें दो लाख साठ हजार पाँच सौ बयासी परीक्षार्थी थे, जिसमें से प्रविष्ट हुए दो लाख सत्तावन हजार सात सौ उन्नीस और कुल उत्तीर्ण हुए दो लाख उनचालीस हजार नौ सौ तीन तीन सौ सड़सठ, यानी बानवे पॉइंट आठ आठ प्रतिशत रिजल्ट हमारा उन्नीस का था। अब इस बार इस बार जो रिजल्ट आया है उसमें कुल परीक्षार्थी दो लाख उनचालीस हजार सात सौ उनहत्तर हैं और प्रविष्ट हुए वो दो लाख सैंतीस हजार तीन सौ पाँच हैं और जो कुल उत्तीर्ण हुए हैं वो दो लाख अठारह हजार दो सौ बत्तीस कुल उत्तीर्ण हुए हैं। इस बार का हमारा जो बारहवीं विज्ञान का दो हज़ार बीस का जो रिजल्ट है उसमें इक्यानवे पॉइंट नौ छः प्रतिशत है, यानी पिछले साल का भी मैंने आपको बताया, इस साल का भी बताया। तो इस साल हमने इक्यानवे पॉइंट नौ छः प्रतिशत हमारे बारहवीं विज्ञान का परिणाम रहा है। मैं उन तमाम जो बच्चे परीक्षा में उत्तीर्ण हुए हैं, अच्छे मार्क्स आए हैं, उनको मेरी ओर से, राजस्थान के मुख्यमंत्री ashok gehlot जी की तरफ से और हमारे अध्यक्ष जी की तरफ से तमाम को मैं बधाई देना चाहता हूं कि आपने अच्छी मेहनत की। आपके भविष्य के लिए ये जरूरी था। दसवीं और बारहवीं बोर्ड की एग्जाम, माननीय मुख्यमंत्री जी ने कहा ये हर व्यक्ति का सपना होता है कि मैं दसवीं और बारहवीं में मेरा क्या रिजल्ट रहा था। तो मैं समझता हूं ये जो काम करने का काम किया है उन सबको मैं बधाई देना चाहता हूं। और जो असफल हो गए उनसे मैं निवेदन करना चाहता हूं कि असफलता से कभी हारना नहीं चाहिए, निराश नहीं होना चाहिए, आगे मेहनत करनी है और मेहनत के साथ में आपको भी सफलता निश्चित रूप से मिलेगी। तो आज के इस अच्छे माहौल में मैं समझता हूं राजस्थान ऐसा पहला राज्य है जिसने माननीय मुख्यमंत्री ashok gehlot जी के नेतृत्व में ये करके दिखाया जो पूरी दुनिया ने नहीं किया, किसी स्टेट में भारत ने नहीं किया। इसलिए हम सब इस गौरवशाली जो क्षण है इसके सम हम चश्मदीद गवाह बने। और मेरा सौभाग्य है कि एक शिक्षक के बेटे को इस तरीके से मौका दिया है माननीय मुख्यमंत्री ashok gehlot जी ने और हमारे पार्टी के तमाम नेताओं ने। मैं समझता हूं, मैं पिछली बार भी आया था तब मैं अकेला था, लेकिन चूंकि अब हमारे अध्यक्ष जी आपके यहाँ पर बैठते हैं, पूरा काम देखते हैं, पूरी तरीके से सरकार माध्यमिक शिक्षा बोर्ड को स्ट्रेंथनिंग देने में, उसको आगे बढ़ाने में, अच्छे तरीके से उनके साथ में है। आप निश्चिंत होकर के जो भी काम हो, माध्यमिक शिक्षा बोर्ड में क्या सुधार हो सकते हों, किस तरह की आप अपेक्षा करते हैं, मैं आप सभी बुद्धिजीवियों से आग्रह करूंगा कि आप सब अपने सकारात्मक सुझाव देते रहें, जिससे राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की, जो राजस्थान में नहीं बल्कि हिंदुस्तान में हमारे माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की जो साख है वो बनी रहे और और ज़्यादा बनती रहे। मैं तमाम यहाँ के कर्मचारी जितने भी लोग हैं, उन्होंने जो इस कोरोना काल में जिस प्रकार की मेहनत की है, बिना अपने जान की परवाह किए उन्होंने जो सहयोग किया है, इसके लिए भी शिक्षा मंत्री होने के नाते मैं उनको भी धन्यवाद देना चाहता हूं। निश्चित रूप से आप अगर कुछ बात पूछना चाहें तो आपके लिए स्वागत है।